नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार, आप देख रहे हैं comics Pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, tulsi comics की शानदार स्टोरी को शुरू करते हैं, जिसका नाम है देशद्रोही। तो आप देख सकते हैं इसका कवर पृष्ठ जो कि कुछ इस तरह का है। तो चलिए इसकी शानदार स्टोरी को शुरू करते हैं। कुलवंत नगर के राजा कुलवंत एक बार गंभीर रूप से बीमार पड़े। राजवैद्य जी, उपचार होने पर भी महाराज ठीक क्यों नहीं हो पा रहे हैं? महारानी जी, महाराज का उत्तम से उत्तम उपचार मैं कर चुका हूँ, पर समझ नहीं पा रहा हूँ कि महाराज स्वास्थ्य लाभ क्यों नहीं प्राप्त कर पा रहे हैं। राजा कुलवंत की दशा सुधरने के स्थान पर बिगड़ती ही चली गई। लगता है अब मैं बचूंगा नहीं। राजा कुलवंत ने उसी समय अपने छोटे भाई जयवंत, पुत्र नीलवंत एवं महारानी रत्ना को अपने कक्ष में बुलवाया। भाई जयवंत, मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ। आज्ञा दीजिए भाई जी महाराज। देखो जयवंत, अब मैं बचूंगा नहीं। ऐसा ना कहिए भाई जी महाराज, आप शीघ्र ही ठीक हो जाएंगे। जयवंत, मेरे पास वक्त बहुत कम है, इसलिए मेरी बात बीच में ना रोको। मैं तो चाहता हूँ कि मेरे बाद तुम ही राजगद्दी पर बैठो, पर हमारे वंश के नियमानुसार राजगद्दी पर वही बैठता है जो राजा का बड़ा पुत्र होता है, इसलिए मेरे बाद कुलवंत नगर का राजा नीलवंत बनेगा। हाँ, ये बात तो तय है भाई जी महाराज। मुझे वचन दो कि मेरे बाद जब नीलवंत कुलवंत नगर का राजा बनेगा, तब तुम इसके बुजुर्ग होने के नाते इसका ख्याल रखोगे। राज्य हित को ध्यान में रखते रख समय समय पर नीलवंत को सही एवं महत्वपूर्ण सलाह दोगे। इस बात का मुझे वचन दो जयवंत, ताकि मैं चैन से मर सकूं। भाई जी महाराज, मैं आपको वचन देता हूं कि आपके बाद मैं नीलवंत का संरक्षक बनकर इसका ख्याल रखूंगा। बस अब मुझे कोई चिंता नहीं है। उस रात राजा कुलवंत सोया तो सोया का सोया रह गया। सुबह स्वामी राजकीय सम्मान के साथ राजा कुलवंत का अंतिम संस्कार किया गया। अब युवराज नीलवंत को कुलवंत नगर का राजा बनाया गया। कह नहीं सकता इस समय मेरे दिल पर क्या गुजर रही है। नीलवंत प्रथा के अनुसार इस समय तो तू राजा बन गया है, पर एक दिन मैं इस राजगद्दी पर बैठूंगा। इसे पाने के लिए मुझे चाहे जो करना पड़े करूंगा। राजा बनने के पश्चात नीलवंत ने प्रथम बार प्रजावासियों को इस प्रकार संबोधित किया, मेरे प्यारे प्रजावासियों, हालांकि राजनीति में मैं नया हूँ, फिर भी वचन देता हूँ कि जिस प्रकार हमारे स्वर्गीय पिताजी महाराज जीवन पर्यंत राजहित में लगे रहें, मैं भी उसी प्रकार कुलवंत नगर की प्रजा की सेवा करता रहूँगा। राजा नीलवंत की जय। राजा नीलवंत अमर रहे।
महल में जा सर्वप्रथम राजा नीलवंत ने राजमाता रत्ना का आशीर्वाद लिया। तत्पश्चात वो जयवंत के महल में गया। काका काकी, हमें आशीर्वाद दीजिए। बेटा नीलवंत, तुम्हारे संरक्षण में कुलवंत नगर दिन दूनी रात चौगुनी उन्नति करे। तत्पश्चात बेटा नीलवंत, अब तुम कुलवंत नगर के राजा हो। प्रथा के अनुसार कल तुम्हें कुंजबन में आखेट करने जाना होगा। हमें भी तुम्हारे हम भी तुम्हारे साथ चलेंगे। जो आज्ञा काका। उसके जाने के बाद अब शेष जीवन बस नीलवंत की चाटुकारिता करते और आखेट करते ही बिता देना। रुक्मणी, बहुत बढ़ चढ़ कर बोल रही हो तुम। क्यों ना बोलूं बढ़ चढ़ कर मैं? तुमने मुझे कुलवंत नगर की महारानी बनने का सपना दिखाया था। उस सपने के टूट जाने पर आह भी ना करूं क्या मैं? रुक्मणी, तुम्हारा सपना अभी टूटा नहीं है। नीलवंत के असमय राजा बनने से बस थोड़ी गड़बड़ हो गई है। तुम फिक्र ना करो, राह में आई इस अड़चन को भी जल्द ही दूर कर दूंगा मैं। कल मैं नीलवंत के साथ आखेट हेतु कुंजवन में जा रहा हूँ। जानती हो, कुंजवन का एक शेर इन दिनों आदमखोर हो गया है। नीलवंत अभी शिकार खेलने में अनाड़ी है। वो कल कुंजवन में मेरे साथ जाएगा अवश्य, पर कुंजवन से वापस नहीं लौट पाएगा। अच्छा, तब वो कहाँ रह जाएगा? बड़ी नादान हो तुम रुक्मणी, इतना भी नहीं समझती कि वन में वो आदमखोर शेर का भोजन बन जाएगा। ओह, ऐसा? और क्या, उसके मरते ही हमारा रास्ता साफ। तब मैं बड़े ठाट बाट के साथ कुलवंत नगर का राजा बनूंगा और तुम कुलवंत नगर की महारानी। ओह, तब तो ठीक है। रुक्मणी, तुम में कमी है तो बस धैर्य की, बस जल्दी बेग्र हो उठती हो। याद रखो, ठंडा करके खाने में ही ठीक रहता है। आप ठीक कह रहे हैं स्वामी। अगले दिन नीलवंत और जयवंत आखेट हेतु कुंजनवन चल दिए। भगवान मेरे पुत्र की रक्षा करना। शीघ्र ही वे दोनों कुंजवन में जा पहुंचे। वन में पहुंचते ही, बेटा मुझे प्यास लग रही है, तुम यहीं पर रुको, मैं पानी पीकर वा-, अभी वापस आता हूँ। अच्छा काका। तब नीलवंत को वहीं छोड़ जयवंत एक दिशा में एक दिशा की ओर बढ़ गया। नीलवंत, तू क्या जाने मुझे कैसी प्यास लगी हुई है। मुझे कुलवंत नगर के राजपाट करने की प्यास लगी हुई है, जो तेरी मौत के बाद ही बुझेगी। कुछ दूर जाने पर उसने अपना घोड़ा एक पेड़ से बांधा और अब मैं इस पेड़ पर बैठ नीलवंत की मौत का तमाशा देखूंगा। उधर दूसरी ओर, ओह शेर दहाड़।
शेर नीलवंत पर आक्रमण करने ही वाला है। बस नीलवंत अब कुछ ही देर का मेहमान है। दूसरी ओर जल्द ही मुझे कुछ करना चाहिए। उसने अपनी कटार निकाली और खचाक, दहाड़, ओह, खचाक। जब वे दोनों कुलवंत से वापस लौट रहे थे, नीलवंत लगता है अभी तेरी जिंदगी के दिन शेष हैं। इस बार तो तू बच गया, पर आगे नहीं बच पाएगा। कुलवंत नगर पहुंचने पर बड़े तीसमार खा बनते थे जी तुम, बस इतना ही दम है तुम में। चुप रहो रुक्मणी। क्यों चुप रहूं? कहते थे नीलवंत के जीवन का आज आखिरी दिन होगा, पर उसे सकुशल कुंजवन से वापस लौटा लाए। धैर्य रखो रुक्मणी, माना कि इस बार हमारा पासा उल्टा पड़ गया है, पर कल ऐसा नहीं होगा। कल हम अपने ध्येय में सफल हो जाएंगे। कल ऐसा कौन सा तीर मारने वाले हो तुम? नीलवंत के सकुशल बच जाने की खुशी में कल महल में एक समारोह मनाया जाएगा। बड़ी भीड़ भाड़ रहेगी। उसी भीड़ भाड़ में मैं नीलवंत के मंदिरा के पात्र में विष मिला दूंगा, जिसे पीते ही वो तत्काल मर जाएगा। किसी को पता भी नहीं चलेगा कि नीलवंत को विष हमने दिया है। तुम ऐसा कर सके तो मुझे बहुत खुशी होगी। इधर नीलवंत जो किसी विषय में जयवंत से सलाह लेने उसके महल में आया था, उन दोनों का वार्तालाप सुन स्तब्ध रह गया। तो काका जयवंत मेरी हत्या का षड्यंत्र रच रहे हैं। कुंजवन में भी वो इसी उद्देश्य से मेरे साथ गए थे। वो लपक कर कक्ष में पहुंचा। काका, मैंने कक्ष के बाहर से तुम दोनों का वार्तालाप सुन लिया है। नीलवंत बेटा तुम? काका, मैं नहीं जानता था कि तुम इतने नीचे गिर जाओगे जो मेरी हत्या का षड्यंत्र रचोगे। तुमने तुमने देशद्रोह करना चाहा था। क्या? एक देशद्रोही की सजा मौत होती है। चूंकि तुम मेरे पिता के छोटे भाई हो, इसलिए मैं मौत की सजा तो तुम्हें दूंगा नहीं। बस तुम्हें इतना ही आदेश दे रहा हूँ कि कल सुबह होने से पहले ही कुलवंत नगर छोड़कर हमारी नज़रों से दूर चले जाना। ये कहा नीलवंत वहां से लौट गया। उसके जाने के पश्चात, लो हमारी ये चाल भी उल्टी पड़ी। अब क्या करोगे तुम? अब क्या करना है बाकी रह गया है? अब क्या करना बाकी रह गया है? अब तो सुबह होने से पहले हमें कुलवंत नगर छोड़ देना है। कुलवंत नगर तुम छोड़ोगे, मैं नहीं। ये क्या कह रही हो तुम? इस महल में बहू बनकर आई थी और बहू के रूप में ही इस महल से विदा होंगी। एक मुजरिम की तरह नहीं जाऊंगी मैं यहाँ से। आखिर क्या करने का इरादा है तुम्हारा? तब उंगली से हीरे की अंगूठी निकाल रुक्मणी ने उसका हीरा चाट लिया। रुक्मणी, ये क्या कर रही हो तुम?
आ, रुक्मणी! पृथ्वी पर गिरते ही रुक्मणी ने प्राण त्याग दिए। ओह रुक्मणी, तूने ये क्या किया? चूँकि जयवंत को सुबह होने से पहले ही कुलवंत नगर छोड़ने का आदेश मिल चुका था, इसलिए उसने इसलिए उसने रात्रि में ही रुक्मणी की चिता को आग लगाई और भोर होते होते कुलवंत नगर छोड़ दिया। जयवंत तुझे छोड़ूंगा नहीं, जयवंत तुझे छोड़ेगा नहीं नीलवंत, तेरे कारण ही राजगद्दी तक मेरी पहुंच पहुंच नहीं है। तेरे कारण ही रुक्मणी को आत्महत्या करनी पड़ी और तेरे ही कारण मुझे अपना राज्य छोड़कर इस तरह जाना पड़ रहा है। राज्य के बाहर आने के पश्चात राज्य छोड़ तो दिया है मैंने, पर समझ में नहीं आ रहा है कि अब जाऊं तो कहाँ जाऊं। सहसा उसे कुछ याद आया। नूर नगर का बादशाह शेख हसन वर्षों के वर्षों से कुलवंत नगर पर आंख गड़ाए बैठा है। इस वजह से वो कुलवंत नगर का शत्रु हुआ। शेख हसन को ध्यान में आते ही उसकी उसकी बाँछें खिल गई। मुझे उसके पास चलना चाहिए, वो मुझे अवश्य पनाह देगा। उसने घोड़ा नूर नगर की राह पर डाल दिया। बादशाह शेख हसन पर अपना विश्वास जमा मैं उसके द्वारा कुलवंत नगर को पाने का सपना बड़ी आसानी से पूरा कर सकता हूँ। जय जयवंत जी, हमने तुम्हारी सारी बातें सुन ली है। तुम कहते हो कि तुम कुलवंत नगर के ठिकाने पता है, जहाँ जहाँ मरहूम राजा कुलवंत नगर कुलवंत के खजाने गड़े हैं। ये बात बिल्कुल सत्य है बादशाह हसन। तुम चाहते हो कि हम कुलवंत नगर पर आक्रमण करें? हाँ बादशाह, मैं नीलवंत से बदला लेना चाहता हूँ। जयवंत जी, हमने भी बहुत समय से कुलवंत नगर पर अधिकार करने का सपना संजो रखा है, पर कुलवंत नगर की सैन्य शक्ति बड़ी बड़ी शक्तिशाली है, जिसके कारण हम चाह कर भी अपनी इच्छा पूरी नहीं कर पाए हैं। अब जब तुम भेदी बनकर हमारे पास आए हो तो हमें अपनी इच्छा पूरी होती नजर आ रही है। बादशाह, मैं आपकी भरपूर मदद करूंगा। कुलवंत नगर की गुप्त सैनिक गतिविधियों के स्थान मैं आपको बताऊंगा, जिससे कुलवंत नगर की सैन्य शक्ति छिन्न होकर रह जाएगी और युद्ध में आपकी विजय होगी। और इन सब के बदले मैं भी आपसे कुछ पाना चाहता हूँ बादशाह हसन। तुम क्या चाहोगे हमसे जयवंत जी? मुझे बदले में चाहिए कुलवंत नगर का राजपाट और नीलवंत की लाश। नीलवंत की लाश तो हम तुम्हें दे देंगे, पर जहाँ तक कुलवंत नगर का प्रश्न है तो उसे भी हम तुम्हें लौटा देंगे। पर चूँकि हमें उस जीत पर चूँकि हमें उस जीत चुके होंगे पर चूंकि उसे हम जीत चुके होंगे, इसलिए वहाँ का राजा बनने के बाद भी तुम हमारे अधीन रहकर ही सत्ता संभालनी होगी। बोलो, मंजूर है तुम्हें? मुझे मंजूर है बादशाह। कुछ दिन पश्चात ही एक बड़ी सेना के साथ बादशाह शेख हसन ने कुलवंत नगर की ओर कूच किया। जयवंत उसके साथ था। इधर कुलवंत नगर के गुप्तचरों ने राजा नीलवंत को यह सूचना दी, महाराज, नूर नगर के बादशाह शेख हसन कुलवंत नगर पर आक्रमण करने के उद्देश्य से अपनी विशाल सेना के साथ कुलवंत नगर की ओर कूच कर दिया है। ओह, बार बार कुलवंत नगर की सेना से शिकस्त खाने के बाद भी बादशाह शेख हसन की हिम्मत कुलवंत नगर पर आक्रमण करने की हो गई है। वो जानबूझकर मौत के मुंह में क्यों आ रहा है? महाराज, इस बार वस्तु स्थिति थोड़ी भिन्न है। इस बार शेख हसन के साथ आपके काका जयवंत हैं। क्या जयवंत काका देशद्रोह पर उतर आए हैं? हाँ महाराज, जयवंत जी ही के निर्देशन में बादशाह हसन ने कुलवंत नगर की ओर कूच किया है। ओह, घर का भेदी लंका ढाने चला है। खैर कोई बात नहीं, हमें उनसे निपटना आता है। कुलवंत नगर के समीप ही चरहट चरहट की मर, मरुभूमि थी। कुलवंत नगर के समीप ही चुरहट की मरुभूमि थी। वहीं ऊंचाई पर राजा नीलवंत सेना के साथ मोर्चा जमा कर बैठ गया। कचाक आह! अचानक हुए इस आक्रमण से बादशाह हतप्रभ था। जयवंत जो ये सब जयवंत ये सब क्या है? कुलवंत नगर तो अभी दूर है, फिर यह आक्रमण? बादशाह, लगता है गुप्तचरों ने नीलवंत को आक्रमण की पूर्व सूचना दे दी थी, तभी नीलवंत यहाँ मरुभूमि में मोर्चा जमा कर बैठ गया लगता है। ओह। चिलचिलाती धूप और लंबी दूरी से थकी बादशाह बादशाह शेख हसन की सेना कुलवंत नगर की जवान सेना के मुकाबला मुकाबले ठहर नहीं पाई। ओह, प्यास के मारे बुरा हाल है। यहाँ रेगिस्तान में पानी कहाँ मिलेगा? आह, नीलवंत को सब पता था, इसलिए उसने अपने सैनिकों के लिए पहले से ही पानी की व्यवस्था कर रखी थी। वो स्वयं युद्ध स्थल से कुछ दूर पानी से लदे ऊँटों के पास ऊँट ऊँट पर बैठा यह सब देख रहा था। अभी युद्ध चल ही रहा था कि ये क्या, कुछ मुस्लिम सैनिक हमारी ओर बढ़ रहे हैं, कहीं ये हम पर आक्रमण करने की कोशिश में तो नहीं है। मुस्लिम सैनिक उससे कुछ ही दूरी पर रुक गए। अरे ये तो वहीं रुक गए। उसने सैनिकों से कहा, वहाँ क्यों रुक गए, हमारे पास आओ। सैनिक हिचकते हुए उसके पास आए। क्या बात है, यहाँ पानी देखा तो चले आए, हम प्यासे हैं।
ओ, पियो, खूब पानी पियो। बस फिर क्या था, मुस्लिम सैनिकों को जमकर पानी पिलाया नीलवंत ने। खुदा तुम्हें लंबी उम्र दे। तभी, क्यों भाई, यदि तुम्हारे राजा को इस बात का पता चल चला कि तुमने दुश्मन के सैनिकों को पानी पिलाया है तो तो क्या होगा? वे खुश होकर मुझे पुरस्कार देंगे। क्या बात करते हो, दुश्मन को पानी पिलाने की बात पर पुरस्कार? हाँ, हमारे यहाँ पानी पिलाने में दुश्मन और दोस्त में अंतर नहीं करते हैं। तब तो भाई तुम और राजा दोनों ही खुदा के सच्चे एवं नेक बनते हो। जो भी हो, तुम तो पानी पियो और ये भूमि में और ये भूमि में जाकर लड़ो। अरे भाई, खुदा के ऐसे नेक बंदे के खिलाफ क्या लड़ना, अब हम युद्ध नहीं कर सकते। नहीं भाई, ये ठीक नहीं है, युद्ध और पानी दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। जाओ और अपना जौहर दिखाओ। सैनिक ने ठंडी सांस खींची। ठीक कह रहे हो भाई, युद्ध में लड़ना ही तो हमारी नियति है, लेकिन अपने राजा को कहना कि युद्ध भूमि में चाहे जो जीते, लेकिन दुश्मन का लेकिन दुश्मन का मन तो उन्होंने जीत ही लिया है। सैनिक ये कह अन्य साथियों के साथ वापस रणभूमि की ओर चल दिए। नीलवंत क्या कहता, वो शांत ही उन्हें जाते हुए देख रहा था। कुछ समय बाद ही, ओह ये क्या, बादशाह शेख हसन अपनी सेना के साथ युद्ध भूमि से भाग रहा है। उसकी आंखों में खुशी के आंसू आ गए। इधर दूसरी ओर, जयवंत, तुम्हारे बहकावे में आकर ही हमने बैठे बिठाए ये आफत मोल ली है, वरना आज तक कभी हमारी सेना इस तरह युद्ध भूमि से पीठ दिखाकर नहीं भागी है। बादशाह, तुम्हारी सेना का मनोबल ही टूट गया तो मैं इसमें क्या कर सकता हूँ। जयवंत, तुम्हारे कारण हमें बड़ा तगड़ा आर्थिक एवं मानसिक नुकसान उठाना पड़ा है, हम तुम्हें बख्शेंगे नहीं। ये क्या कर रहे हो बादशाह हसन? हाँ जयवंत, अब हम तुम्हारा क्या साथ है। हाँ जयवंत, अब हमारा तुम्हारा क्या साथ है। ओह। जैसे ही बादशाह शेख हसन ने जयवंत पर वार करने के लिए तलवार उठाई, नहीं बादशाह नहीं, मुझे नहीं मारो, मुझ पर रहम कीजिए, मैं तुम्हारा नमक मैं तुम्हारा नमक खार हूँ। रहम और तुझ जैसे विश्वासघाती पर तूने अपने भाई का नमक खाया तो अपने भतीजे का ही नहीं हुआ तो हमारा नमक खार क्या होगा। खचाक आ, आ। दूसरी ओर, लो महाराज, विजय हमारी ही हुई। प्रधानमंत्री जी, विजय तो ठीक है, पर हमें तो संतोष इस बात का है कि हमारे यहाँ आया दुश्मन भी हमें दुआ देकर गया है। हमारी असली जीत तो ये है। मैं कुछ समझा नहीं महाराज। तब नीलवंत ने प्रधानमंत्री को मुस्लिम सैनिकों को पानी पिलाने वाली बात बताई। सारी बात जान, महाराज आपने सही कहा है, दुश्मन से दुआ मिल जाए इससे बड़ी जीत और क्या हो सकती है।
इधर घायल पड़े जयवंत को जब होश आया, मुझे मेरी करनी का फल मिल गया है, जो हुआ सो हुआ, मैं मरूंगा अपनों के बीच ही, मुझे कुलवंत नगर चलना चाहिए। जैसे तैसे वो उठा और गिरता पड़ता चल दिया कुलवंत नगर की ओर। अदम में इच्छा शक्ति रखने के कारण बुरी तरह घायल जसवंत युद्ध भूमि में जा पहुंचा। ये रक्तपात मेरे कारण ही हुआ है। तभी ओह, ये तो जयवंत काका हैं। बिल्कुल वे ही हैं महाराज। नीलवंत दौड़कर जयवंत के पास गया। काका काका, तुम्हारी ये हालत किसने की? नीलवंत बेटा, नीलवंत, मैं दोषद्रोही हूँ, मुझे उसी की सजा मिली है ये। बस अब एक आखिरी इच्छा है, पूरी करोगे मेरी इच्छा? हाँ हाँ काका, कहो आपकी क्या इच्छा है। मेरी अंतिम संस्कार तुम ही करना ताकि मरने के बाद मुक्ति पा सकूं। ठीक है काका, ऐसा ही होगा। तभी हिच ओ हिचकी के साथ ही जयवंत ने प्राण त्याग दिए। तब वहीं जयवंत की चिता बनाई गई। तब नीलवंत भारी मन से कुलवंत नगर वापस लौट आया। और इसी के साथ ये कहानी यहीं समाप्त होती है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन को सेलेक्ट ज़रूर कर देना। Thanks for watching my videos.